नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amit's Classes में। मेरा नाम है अमित और हाजिर हूँ आप सभी के सामने लेके एक नई सीरीज जो कि संबंधित होगा computer awareness से। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर का पूरा कोर्स हम आपको हमारे चैनल पे एक प्लेलिस्ट बना देंगे और उस प्लेलिस्ट के थ्रू आप पूरा कंप्यूटर कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जहाँ पे हम बेसिक टू एडवांस बात करेंगे, यानी कि छोटी-छोटी जानकारियों से लेके हाई वर्जन तक जाएंगे, जो कि आपके एग्जाम के प्रॉस्पेक्टस से इंपॉर्टेंट होगा। ऐसा नहीं है कि ये वीडियो आपको, अ, ओ लेवल या फिर ए लेवल में हेल्प करेगा, नहीं। ऐसे एग्जाम जैसे कि बैंक का है, ठीक है, I B P S, R R B, P O, clerk का मेंस में, ठीक, वहाँ पे कंप्यूटर का इंपॉर्टेंट रोल होता है। U P P C L का हो गया, या फिर जितने भी एग्ज़ाम जहाँ पे कंप्यूटर पूछा जाता है वहाँ ये आपको हेल्प करेगा। इवन आपको मैं बता दूं कि अगर आप ट्रिपल सी की तैयारी करना चाहते हैं तो ये पूरी प्लेलिस्ट मेरी जो कंप्लीट हो जाएगी कुछ ही दिनों में, वो आप देख लेंगे तो आप आराम से ट्रिपल सी कंप्लीट कर सकते हैं, ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है। तो चलिए सीरीज़ को शुरू करते हैं और आज हमारा जो पहला पार्ट है इसमें हम डिस्कस करेंगे history of computer, ठीक है। कंप्यूटर का इतिहास क्या रहा है, सबसे पहले कंप्यूटर किसने बनाया है, कंप्यूटर के पिता कौन है और पहला डिजिटल कंप्यूटर कौन है, ऐसे बहुत सारे प्रश्नों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस पूरे लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी और कमेंट बॉक्स में मैं कमेंट को पिन कर दूंगा, वहां से भी आप हमें ज़रूर ज्वाइन करिएगा हमारा टेलीग्राम चैनल, ठीक है। चलिए अब समझते हैं कि कंप्यूटर है क्या। कंप्यूटर को अगर मैं संक्षेप में कहूँ तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जिसका प्रयोग आज के दौर में सभी क्षेत्रों में किया जाता है। इसको हिंदी में हम संगणक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? संगणक। याद रखिएगा कंप्यूटर का हिंदी होता है संगणक, ठीक है। चलिए अब कंप्यूटर का हम फुल फॉर्म समझ लेते हैं। जो ये फुल फॉर्म है ये कॉमन है, ठीक है, मतलब आप लगभग बुक में देखेंगे, लेकिन कहीं-कहीं टेक्निकल की जगह आप ट्रेड भी देखिएगा तो ये मत सोचिएगा कि AmitSir आपने गलत पढ़ा दिया, ठीक है। यहाँ पे गलत नहीं है, सही है यही चीज़, ठीक है। तो सी का मतलब हो गया कॉमन ओरिएंटेड, एम से हो गया मशीन, पी से हो गया पार्टिकुलरली, यू से हो गया यूज्ड, टी से हो गया टेक्निकल, ई से हो गया एजुकेशन और आर से हो गया रिसर्च। तो आपका कंप्यूटर का full form common oriented machine particularly used technical education and research, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं कंप्यूटर का इतिहास, ठीक है। कंप्यूटर के इतिहास की अगर हम बात करें तो आपको शायद भरोसा नहीं होगा कि कंप्यूटर का इतिहास बहुत पुराना रहा है। ये लगभग तीन हज़ार वर्ष पुराना रहा है कंप्यूटर का इतिहास। तो अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो गणना यंत्र बनाया गया था वो बनाया गया था एबैकस। किसके द्वारा? चाइना के द्वारा। इंपॉर्टेंट रहेगा, एग्जाम में पूछा भी जाता है कि सबसे पहला यांत्रिक गणना यंत्र कौन बनाया था, तो एबैकस था, जिसको चाइना ने बनाया था, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने एक गणना यंत्र का आविष्कार सन 1645 में किया था, ठीक है। इसे एडिंग मशीन भी कहा गया। अब समझिए क्या बनाया था ब्लेज पास्कल ने, क्या बनाया था? मशीन, ठीक है।
इसका आविष्कार कब हुआ था? 1645 में। इसे क्या कहा गया? एडिंग मशीन। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि एडिंग मशीन का आविष्कार किसने किया था? तो ब्लेज पास्कल ने किया था सन 1645 में। ब्लेज पास्कल कहाँ के थे? फ्रांस के एक गणितज्ञ थे। तो इन्होंने क्या बनाया था? अब पास्कल आपको समझ में आता होगा कि एक बोर्ड आता है ऐसे बच्चों का, यहाँ पे लिखने वाला रहता है, यहाँ पे ऐसे लाइनिंग लगी रहती है और यहाँ पे ऐसे कुछ बना रहता है। एडिंग मशीन आप इसे जोड़ते घटाते थे, ठीक है। तो इससे एडिंग मशीन क्यों कहा गया? क्योंकि इससे हम सिर्फ जोड़ और घटा पाते थे, मल्टीप्लाई नहीं कर पाते थे, डिवाइड नहीं कर पाते थे, इसीलिए इसे एडिंग मशीन कहा गया, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। सन 1801 में जैकॉर्ड लूम ने एक मशीन बनाई और उस मशीन का नाम भी इन्होंने लूम ही रखा था, ठीक है। तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, उस मशीन का नाम भी लूम था। तो सन 1801 में जैकॉर्ड लूम ने एक मशीन बनाई जो स्वतः ही कपड़ों को डिजाइन या पैटर्न बना देता था, ठीक है। वो मशीन क्या करता था? कपड़ा पे खुद ही डिजाइन या फिर पैटर्न बना देता था जो बनाना चाहते थे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए अब मेन है, चार्ल्स बेबेज ने 1822 में एक मशीन बनाई जिसका नाम डिफरेंस इंजन रखा। तो एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है कि चार्ल्स बेबेज ने जिस मशीन का या जिस का आविष्कार किया था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था डिफरेंस इंजन, ठीक है। और ये कब बनाया था? 1822 में। ये कहाँ के थे ये भी आप समझिए, तो ये यूके के थे, यानी कि आप ब्रिटेन के कहिए, ठीक है। उसके बाद चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, ठीक है। फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है ये प्रश्न कि कंप्यूटर के पितामह कौन हैं, तो उसके हैं चार्ल्स बेबेज, जिन्होंने क्या आविष्कार किया था? Difference engine. यह मशीन भाप से चलती थी, ठीक है। यह मशीन भाप से चलती थी और इसमें गियर और सॉफ्ट लगे थे। अच्छा, इस मशीन का खर्च किसने वहन किया था? अगर आपसे ये जानकारी एक्स्ट्रा रखी है कि इसका जो खर्च जो था वो दिया था यूके ने, ठीक है, ब्रिटेन सरकार ने इसका पूरा खर्च उठाया था। चलिए आगे देखते हैं कुछ और चीज़ें कि चार्ल्स बेबेज के बाद क्या आया। तो द इनियाक आया। एग्जाम में इनियाक का फुल फॉर्म पूछा जाता है आपसे। तो इस कंप्यूटर का पूरा नाम electronic numerical integrator and calculator है, ठीक है। क्या नाम है? ई से इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, एन से न्यूमेरिकल, आई से इंटीग्रेटर एंड कैलकुलेटर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका समझ में आ जाना चाहिए कि इसका आविष्कार किसने किया था, तो जॉन न्यूमैन ने किया था, ठीक है। किसका? इनियाक का आविष्कार जॉन न्यूमैन ने किया था। और इसका प्रयोग कहाँ किया गया था? आर्मी के लिए, ठीक है, आर्मी के लिए इसको बनाया गया था। किसको? इनियाक को, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म है electronic numerical integrator and calculator, ठीक। चलिए अगला है, E D V A C, जिसका पूरा फुल फॉर्म है electronic discrete variable automatic computer. क्या है फिर से? Electronic discrete variable automatic computer, ठीक है। यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था। तो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि पहला डिजिटल कंप्यूटर कौन था, तो वो था ई डी वी ए सी, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म था electronic discrete variable automatic computer. आगे बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद अगला जो कंप्यूटर बनाया गया वो बनाया गया था E D S A C, ठीक है, तो जिसका पूरा फुल फॉर्म है electronic delay variable automatic computer, ठीक है। ई से इलेक्ट्रॉनिक है सभी में, यहाँ पे डी से हो गया डिले, ठीक है, वेरिएबल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक। अब आप समझिए कि यह पहला कंप्यूटर था जिसमें प्रोग्राम रन किया गया था, ठीक है। तो एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि वो पहला कंप्यूटर कौन था जिसमें प्रोग्राम को रन किया गया था, ठीक है, तो वो था ई डी एस ए सी, ठीक है, ई डी एस ए सी था जिसमें पहला कंप्यूटर प्रोग्राम रन करवाया गया था, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, द यूनिवैक, बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये एग्जाम में इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, ठीक है, एग्जाम में इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, बार बार पूछा गया है कि यूनिवैक में शुरू का या पूरा क्या फुल फॉर्म है, तो इसका पूरा जो पूरा नाम है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक है, इसका जो पूरा नाम है वो है यूनिवर्सल। इसको दो पार्ट में आप डिवाइड कर लीजिए, यहाँ पे एसी के पहले जितना है सब कुछ वो यूनिवर्सल हो जाता है, और फिर एसी का मतलब हो जाता है ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक है। यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था जिसका प्रयोग व्यापार के लिए किया गया था, ठीक है, यानी कि डिजिटल कंप्यूटर तो बन चुका था, डिजिटल कंप्यूटर हमको पता है E D V A C था, लेकिन वो डिजिटल कंप्यूटर जिसका प्रयोग व्यापार के लिए किया गया था वो था यूनिवैक, ठीक है, जिसका विकास किसने किया था, तो हम सभी को पता है कि जिसका विकास आईबीएम कंपनी ने किया था। आईबीएम का फुल फॉर्म हम चाहते हैं कि आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आईबीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। हम सभी को पता है कि आईबीएम कंपनी जो है वो कंप्यूटर के क्षेत्र में बहुत अग्रणी कंपनी है, ठीक है। तो ये रहा है पूरा पार्ट फर्स्ट। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही बात करेंगे। जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम आगे के टॉपिक्स बात करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, उसके साथ साथ टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। ये दोनों टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही बात करेंगे। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।